हम अपने घर या kitchen को organize करते हैं तो उसमें basket बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। basket के साथ हम घर और kitchen को बहुत सुंदर से organize कर सकते हैं। जब आप घर पे ऑर्गेनाइज़र नहीं बना सकते या आपको पसंद नहीं है या आपके पास टाइम की कमी है तो वहाँ पर basket बहुत एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं आपके घर के, घर को organize करने के लिए। तो Hlo friend's, मैं हूं संगीता और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज का वीडियो basketorganization पर ही है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने एक डिवाइडर ऑर्गेनाइज़र लिया है। इसमें स्पेस बहुत अच्छा मिल जाता है, कम जगह में बहुत ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे हम kitchen में अपनी रख सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जितनी भी कटलरी है वो ईज़िली इसके अंदर आ जाती है। तो आप इसके अंदर अपने सारे कटलरी डाल के बहुत अच्छे से रख सकते हैं। आप नाइफ़ रख सकते हैं, स्पून रख सकते हैं, फोक रख सकते हैं। बच्चों के जो छोटे-छोटे स्पून्स होते हैं टिफ़िन में हमें मिलते नहीं हैं सुबह, तो एक बॉक्स में आप उसको भी डाल के रख सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो हमारे लाइटर है ना वो भी हमें नहीं मिलता है कई बार, तो उसको भी हम इसी के अंदर डाल के रख सकते हैं। तो kitchen के हमारी देखिए काफ़ी जितनी भी कटलरी type का हमारा जितना भी सामान है छोटा मोटा, वो सारा हमारा एक ऑर्गेनाइज़र के अंदर आराम से आ गया है। तो इस तरह से ये ऑर्गेनाइज़र बहुत मस्ट है हमारी kitchen के लिए, तो आप ज़रूर इसको यूज़ करिए। बढ़ते हैं आगे। तो देखिए इस तरह का लॉन्ग हाइट ऑर्गेनाइज़र होना बहुत ज़रूरी है। kitchen में बहुत ढेर सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हाइट में होती हैं, अगर हमने छोटे ऑर्गेनाइज़र में रखते हैं ना तो उनको मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, वो गिर जाते हैं और बहुत दिक्कत देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारा बेलन हो गया, चलनी हो गई और इस तरह के बहुत से सामान ऐसे होते हैं, कलछी है, चिमटा है, तो जो हमें इस ज़रूरत पड़ती है, वुडन के स्पैचुलाज वगैरह हो गए, काफ़ी लॉन्ग होते हैं, तो उनको रखने के लिए इस तरह का ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल मस्ट है आपकी kitchen में। आप ज़रूर इसे इस तरह का इस basket organiser यूज़ करिए, आपको बहुत हेल्प होने वाली है इस तरह से। तो ये आप गैस के पास रखिए और आपकी जो डेली नीड्स के जो सारे सामान हैं वो इसके अंदर रखिए, ताकि आप कभी kitchen में जब कुकिंग करते हैं या कुछ भी करते हैं आप, तो आपको हैंडी होगा वहाँ पे इस तरह से करना। तो आप ज़रूर इस तरह से basket को organize करिए अपनी kitchen में, तो बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस तरह से लॉन्ग basket जो हम अपने ऑयल वगैरह जो बॉटल्स वगैरह होते हैं उनको रखने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए उनको डायरेक्ट आप मत रखिए, इस तरह से अंदर कुछ उसमें टिश्यू पेपर या फिर कोई भी क्लॉथ वगैरह डाल सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे आप अपनी अपनी ऑयल की जो बॉटल्स हैं वो रख सकते हैं। तो देखिए ये जो पानी की बॉटल्स वगैरह होती हैं तो पुरानी हो जाती हैं ना, तो उसमें मैं कुछ टाइम के लिए ऑयल वगैरह डाल के यूज़ कर लेती हूँ, देन उसके बाद उसको हटाती हूँ। और उसी देखिए ट्रे में जो हमारा ऑर्गेनाइज़र है उसी में मैंने अपना घी का कंटेनर भी रख दिया है, इतना स्पेस था उसमें। तो देखिए इस तरह से आप kitchen के काउंटर टॉप पे इसको रख के छोड़ सकते हैं। तो देखिए कम जगह में ढेर सारी हमारी जो ऑयल की बॉटल्स है जो इधर उधर बिखरी रहती हैं, उठाने में गिरने में डर लगता है, उनको गिरने का डर भी होता है, तो इस तरह से आप उनको वहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। तो देखिए ये इस तरह से एक स्टील की मैंने जाली ली है, फ्रूट basket है ये एक्चुअली में। और जो आप फ्रूट्स के लिए आप जब भी आप यूज़ करें ना इस तरह से, तो उसमें जाली ज़रूर होनी चाहिए। उससे क्या होता है कि बिल्कुल उनको फ्रूट्स को हवा भी लगती रहेगी, वो ख़राब नहीं होते हैं। और अगर आप फ्रूट्स को फ्रिज में रख के छोड़ देते हैं ना तो वो किसी को समझ नहीं आती, दिखते नहीं हैं और वो छुपे ही रह जाते हैं, तो वो यूज़ नहीं हो पाते हैं। तो इस तरह से आप उस एक स्टील की जाली ज़रूर लीजिए, इस तरह से basket ज़रूर लीजिए स्टील वाला और उसको as a fruit basket use करिए। और फ्रूट basket भी आप प्लास्टिक के भी ले सकते हैं, वैसे तो मिलते हैं, बट इस तरह से अच्छा लगता है देखने में और यूज़ करने में तो बहुत ईजी है ही ये, कोई दिक्कत नहीं होती है, तो आप ज़रूर इस तरह से लीजिए। तो देखिए इस तरह से हम मसाला basket भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मसाला basket आप ज़रूर अपने kitchen में बना के रखिए, सारे खड़े मसाले आपके एक जगह पे हो जाते हैं। उससे क्या होता है कि हमारे जितने, देखिए अगर हम इनको अलग अलग बॉक्सेस में रखेंगे तो हमारे पास कितने ढेर सारे बॉक्सेस हो जाएंगे, फिर उनको मैनेज करना मुश्किल होता है। तो इस तरह से आप उनको इस तरह से बॉक्सेस में अरेंज करके रखिए, आपको जब भी ज़रूरत पड़ती है आप निकालिए और आपके पास सारे खड़े मसाले रेडी हैं, आप डालिए, यूज़ करिए, बंद करिए और उसको फिर से रख दीजिए। तो कितनी कम जगह में देखिए सारी चीज़ें मैनेज हो गई हमारी। और इनको अगर हम अलग अलग बॉटल्स में रखते हैं तो उनको मैनेज करना भी बहुत मुश्किल होता है और बहुत ज़्यादा स्पेस लेता है। तो ये कितना कम स्पेस सेविंग है, इस तरह से करते हैं। अगर इस तरह के हम आइडिया अपनी kitchen में लगाते हैं तो बहुत ईजी होता है। तो देखिए हमारी गर्मियाँ हैं और पानी की बॉटल्स वगैरह इधर उधर बहुत पड़ी रहती हैं, पूरे घर में दिखती रहती हैं इधर उधर पड़ी हुई। तो इस तरह से आप basket बना के ज़रूर रखिए। तो खाली होती हैं बॉटल्स तो सारे इसी में ला के आप बॉटल्स को रखिए, फिल करने के बाद भी इसी में रखिए और यहाँ से आप उठा उठा के बॉटल्स को यूज़ करिए। तो ये बहुत ईजी होता है इस तरीके से करना, क्योंकि गर्मियाँ चल रही हैं, बॉटल्स वगैरह बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं, तो उनको अगर आप इस तरह से kitchen में रखेंगे तो वो देखने में मैनेज लगेंगी, कम जगह में आ जाएंगी और वो अच्छी भी लगती हैं इस तरह से देखने में। तो आप ज़रूर इस तरह से basket यूज़ करिए अपनी बॉटल्स के लिए। तो देखिए इस तरह से एक क्लीनिंग basket ज़रूर अपने घर में आप रेडी करिए। आपके पास जो भी क्लीनिंग का सामान है आप वो यहाँ पे रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने विम रख दिया है, कुछ स्क्रबर रख दिए हैं, कुछ इस तरह से वाइप्स रख दिए हैं। तो आपके पास जो भी सामान है आप जो यूज़ करते हैं डेली क्लीनिंग के लिए, वो सारा सामान डाल के आप इस तरह से basket में रख सकते हैं। उससे होगा क्या कि जब भी आपको क्लीनिंग की ज़रूरत पड़ेगी, आपकी basket रेडी है, आप उठाइए और अपना क्लीनिंग आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपको कितना टाइम सेविंग होता है और एक जगह पे रखने में कितना स्पेस सेविंग हो रहा है। नहीं तो क्या होता है ये सामान इधर उधर हो जाता है और फिर वो ज़रूरत पड़ने पे सामान मिलता नहीं है। तो इस तरह से आप ज़रूर इस तरह से ऑर्गेनाइज़र को यूज़ करिए। तो देखिए इस तरह से फ्लैट लॉन्ग basket आप ज़रूर यूज़ करिए। इससे क्या होता है ये बहुत ज़्यादा सामान इसके अंदर आ जाता है और अगर आपकी kitchen बहुत छोटी है तो तो ये basket बहुत कंपलसरी है आपके लिए। तो देखिए इस तरह से मैंने अपने जो ऑयल की बॉटल्स है वो उसके अंदर रख दिया है, स्पून होल्डर जो था वो इसके अंदर रख दिया है, स्पैचुला होल्डर था वो भी इसके अंदर रख दिया है, प्लस नमक और जो चाट मसाला है वो भी डाल दिया है, टिश्यू होल्डर भी डाल दिया है, कुछ अचार का एक पैकेट बॉटल है वो भी रख दिया है, कुछ बादाम रख दिए हैं। तो देखिए कितनी सी, और बिल्कुल खाओ पियो मस्त रहो, कोई भी टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सही लाइन है ये, इसीलिए मैंने इसको रखा हुआ है। तो बिल्कुल कोई भी टेंशन मत करिए, आप अपनी ज़िंदगी आराम से जिए, खाना पीना और मस्त रहना। तो देखिए इस तरह से एक basket के अंदर कितना ढेर सारा सामान है वो organize हो गया। और यही सामान जब इधर उधर पड़ा रहता है kitchen में तो वो ऐसा लगता है कि उसने पूरी kitchen को कवर कर रखा है। तो अभी देखिए इतना ढेर सारा सामान एक ही basket के अंदर आ गया है और जब हमें क्लीन करना होगा कितना आसान है, आप basket को खिसकाइए, सारा सामान आपका उसी के अंदर है, क्लीन कीजिए और उसको रख दीजिए। और डेली क्लीनिंग के लिए तो बहुत ही ईजी होता है इस तरीके से करना। तो देखिए एक ग्रॉसरी basket अपने kitchen में आप ज़रूर ऐड करिए, इससे क्या होगा, काफ़ी बड़े होते हैं ये, और अगर आप मंथली सामान लाते हैं तो ईजिली आराम से एक basket में आपका हो जाता है। अगर आप बल्क में सामान लेते हैं तो आप दो basket अपना यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी गहरे होते हैं ये, तो आपके जितने भी पैकेट्स वगैरह हैं, जो भी हैं आपका सामान वगैरह आप इसमें रख सकते हैं आराम से उनको स्टोर करके। और इसके ऊपर ढक्कन लगा होता है तो इसकी वजह से आप इसके ऊपर एक के ऊपर एक दूसरी basket भी ईजिली रख सकते हैं। तो देखिए स्पेस कितना सेविंग कर रहे हैं। और ये पैकेट अगर इधर उधर पड़े होते हैं ना तो उनको इतना ढेर सारा जगह वो ले लेते हैं ये पैकेट्स कि उनको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और टाइम से हमें सामान भी नहीं मिलता, हमें पता भी नहीं होता कि हमारे घर में क्या क्या सामान रखा हुआ है, क्या क्या था। और अननेसेसरी काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा सामान भी आ जाता है जो ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो, तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, कुछ नया करने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए। Till then bye and take care.